अम्बा माई के इस मंदिर से जुड़ा है ऐसा रहस्य, सुनकर उड़ जाएंगे होश। नमस्ते जी, कैसे हैं आप? पवित्र वचन यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं हूं कात्यायनी। दोस्तों, देश भर में बहुत से देवी मंदिर स्थापित हैं जिनसे जुड़ी अलग-अलग मान्यताएं और कथाएं प्रचलित हैं। आज हम आपको नवरात्रि के खास मौके पर एक ऐसे ही मंदिर के बारे में बताने जा रहे हैं जो मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र की सीमा पर स्थित है। यह मंदिर अंबाजी के नाम से प्रसिद्ध है। तो चलिए जानते हैं इस मंदिर के बारे में, कहाँ है ये मंदिर और इससे जुड़ा वो कौन सा रहस्य है जो आपके होश उड़ा सकता है। बता दें कि जिस मंदिर की बात हम कर रहे हैं वो सतपुड़ा के घने जंगलों में बसा हुआ है, जिससे देश के तमाम लोगों की आस्था जुड़ी हुई है। इसका कारण है इससे जुड़ी पौराणिक कथा। पौराणिक कथा के अनुसार जब भगवती सती के अग्नि में कूद जाने के बाद भगवान शंकर क्रोधित होकर उन्हें लेकर ब्रह्मांड में घूमने लगे थे, तब इस स्थान पर उनकी चुनरी गिरी थी, इसलिए इसे चुनरी वाला दरबार के नाम से भी जाना जाता है। बताया जाता है कि मंदिर के प्रमुख पुजारी को यहाँ खुदाई के दौरान कितनी बार यहाँ से लाल चुनरी प्राप्त हुई है। मध्य प्रदेश के बैतूल जिले में धारुड़ ग्राम पंचायत में अम्बा माई का मंदिर परम पवित्र सतपुड़ा पर अपनी वैभवशाली सत लिए सुशोभित है। कहा जाता है कि इस मंदिर की खोज एक मनिहार बेचने वाले मंगला नामक महिला ने की थी, जिसे आज भी लोग इसे मंगला माँ कहते हैं। क्योंकि अम्बा देवी की ये गुफा घने जंगल में स्थापित है, इसलिए यहाँ शेरों का आना जाना आम बात माना जाता है। परंतु इन शेरों से आज तक मंदिर में आने वाले किसी भक्त को कोई नुकसान नहीं हुआ। अम्बा देवी मंदिर में एक गहरी गुप्त गुफा भी है, जहां ऋषि मुनि आश्रम प्राचीन समय में निवास किया करते थे। ऋषि मुनि आश्रम की इस गुफा में एक बगीचा है, जहां आज भी कई ऋषि मुनि तपस्या में लीन हैं। इसके अलावा यहाँ कई प्रकार के वनस्पति पेड़ भी मौजूद हैं और गुफा में निर्मित तालाब के पास माँ अम्बे, गणेश जी, शिव शंकर और काली माँ विराजमान हैं।
लेकिन इस गुफा में जाना मौत के समान माना जाता है। ऐसा इसलिए क्योंकि यहाँ जाने के मार्ग में कई जंगली जानवरों का सामना करना पड़ता है। एक बार की बात है, मध्य प्रदेश में आठनेर नामक गांव के किसी सुनील नामक नौ साल के बालक को सपने में माता रानी किसी जगह के दर्शन करवाती थी और उसके बाद उसे पलंग से नीचे फेंक देती थी। देखते ही देखते ऐसा हर रोज होने लगा। भूत प्रेत का साया समझकर उसके माता-पिता ने कई बाबाओं के पास जाकर उसके कई इलाज करवाए, लेकिन कोई फायदा ना हुआ और उसको हर रात वही सपना आता रहा। अंत में सुनील के माता-पिता अम्बे माँ के किसी भक्त से मिले। उसने उन्हें बताया कि उस बालक पर किसी भूत प्रेत का साया नहीं है, बल्कि अम्बे माँ का आशीर्वाद है। सपने में दिखाई दे रही जगह को ढूंढते ढूंढते तीन साल बीत गए। फिर कहीं जाकर उसको माँ अम्बे के पावन दरबार के दर्शन हुए। माँ अम्बे की गुफा को देखकर सुनील बहुत खुश हो गया और उसने वहीं रहकर माँ की पूजा अर्चना करने का मन बनाया। सुनील के साथ अम्बा देवी के मंदिर में कई चमत्कार भी घटित हुए, जैसे नवरात्रों में कई बार जब वो माँ का श्रृंगार कर रहा होता या श्रृंगार कर चुका होता तो गुफा में कुछ शेर आ जाते थे। ऐसा प्रतीत होता था कि जैसे माँ की सवारी माँ को लेने आए हो। हैरान करने वाली बात यह है कि माँ की इस सवारी ने सुनील को कभी नुकसान नहीं पहुंचाया। माँ की सेवा करते करते बारह साल बीत गए, लेकिन एक दिन उसको जन्म देने वाली माँ की दी हुई कसम के कारण उसे गुफा छोड़ वापस अपने घर जाना पड़ा। तब सुनील अम्बे देवी के चरणों में फूट फूट कर रोने लगा और माँ के चरणों में रहने की अरदास करने लगा। माँ ने उसे सपने में दर्शन दिए और कहा, बेटा तू चिंता ना कर, मैं हमेशा तेरे साथ हूँ और मेरा आशीर्वाद सदा तेरे साथ रहेगा। जा बेटा, तू अपनी जन्म देने वाली माँ के पास जाकर उनकी आज्ञा का पालन कर और मेरी ही मूर्तियों का निर्माण कर अपनी आजीविका चला।
माँ के कहने पर वो वापस अपने घर चला गया और जैसे माँ ने बोला था, उसने वैसा ही मूर्तियों को बनाने का अभ्यास शुरू कर दिया। माँ के परम भक्त सुनील पर माँ अम्बे देवी की ऐसी कृपा हुई कि आज सुनील द्वारा तैयार की गई मूर्तियाँ मध्य प्रदेश के कई शहरों में जा रही हैं। ऐसा भी कहा जाता है कि किस्मत वालों को ही माँ का बुलावा आता है। कितनी भी दर्शन की इच्छा हो, लेकिन जब तक माँ का बुलावा नहीं आ जाता, आप अम्बा देवी नहीं आ सकते हैं। माँ अम्बा देवी की दर्शन यात्रा बैतूल जिले से आरंभ होती है। रास्ते में घना जंगल और अनेक घाट के साथ साथ कई खतरनाक मोड़ भी आते हैं। भक्तों का ऐसा विश्वास है कि जंगल के बीच रास्ते में आने वाले नहाल देव बाबा के दर्शन मात्र से ही सभी बाधाएं दूर हो जाती हैं। इसके थोड़ा आगे चलकर एक बड़ी पहाड़ी आती है, जहां से माता के दरबार पहुंचने के लिए सीधी चढ़ाई चढ़ना पड़ता है। इसलिए इस स्थान को खड़ी पहाड़ी कहा जाता है। इन पहाड़ियों पर निरंतर माँ के जय जयकारे गूंजते रहते हैं। नवरात्रों में ये नज़ारा देखने वाला होता है। दूर दूर से भक्तजन माँ के दर्शन करने आते हैं। तो दोस्तों, अगर आप भी अम्बे माँ की कृपा का पात्र बनना चाहते हैं तो इस नवरात्रों में माँ के दर्शन करने माँ अम्बा देवी ज़रूर जाएं।